जय हिंद साथियों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है career Bihar यूट्यूब चैनल पर। सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं और आशा करते हैं कि अगले दीपावली तक आपका सिलेक्शन हो जाए, आप किसी न किसी सरकारी जॉब में लग जाएं। वो जॉब छोटी हो बड़ी हो मैटर नहीं करता है, लेकिन अभी जो आपके सर के ऊपर, माथे के ऊपर जो बेरोजगारी का तमगा है वो कम से कम हट जाए। तो ये ईश्वर से प्रार्थना है कि आप की जो भी इच्छा है सरकारी जॉब को लेकर, जिस भी आप जॉब को पाना चाहते हैं वो जल्द से जल्द पूरा हो, ये भगवान से प्रार्थना है। आज के इस शानदार से सेशन में आपको हम बताने वाले हैं कि अभी आपने BSSC का फॉर्म भरा होगा और BSSC के फॉर्म भरने के साथ साथ बहुत सारी वैकेंसियां हैं जिसके लिए नोटिफिकेशन निकला हुआ है। बिहार में भी आप देखेंगे तो बिहार पुलिस की वैकेंसी है, साथ ही आपको बिहार पुलिस की वैकेंसी आने वाली वाली भी है। इसके साथ साथ बिहार दरोगा की वैकेंसी है। साथ ही आप देखेंगे तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट में जो आपका एसएससी की वैकेंसी आती है उसके लिए भी कैलेंडर जारी हो चुका है। रेलवे के लिए भी बहुत सारे बच्चे ट्विटर पे कंपेन चला रहे हैं कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन जारी हो, तो उसका भी संभावना है कि जल्द से जल्द कुछ ही सकारात्मक रिजल्ट निकलेगा। तो तमाम तरह की भर्तियां हैं। तमाम तरह की जब भर्तियां होती हैं तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और बच्चों को समझ में नहीं आता है कि हम किस एग्जाम की तैयारी करें, कैसे तैयारी करें, कैसे मोटिवेट रहें। तो हमने सोचा कि क्यों ना एक शानदार सा एक सेशन लेकर आप सबके लिए आया जाए जिसमें आपके बारे में बात की जाए कि आप किन गलतियों को ना करें, कैसे आप अच्छे से तैयारी करें ताकि आपका एक सीट पक्का हो सके। तो आप सभी के मन में जो भी डाउट्स उठते हैं उसको हमने ऐसे क्वेश्चन बना के लिख लिया लिख लिया रखा है, जिनमें आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने लिखा है कि बच्चे कितने बच्चों ने फॉर्म भरा है। आपके एग्जाम में आपके जहन में सवाल आया आ रहा होगा कि BSSC का हम तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन वैकेंसी तो बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे ही है, फॉर्म कितने बच्चों ने भर लिए, बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पदों पर कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया। ठीक है, ये सारे तमाम तरह के सवाल आपके मन में आ रहे होंगे कि हम किसका तैयारी कर रहे हैं। अभी आपका BSSC का है, बिहार पुलिस का है, बिहार एस आई का है, एग्जाम कब तक होगा, ये आपके मन में एक बड़ा सा सवाल होगा। आप कंफ्यूज होंगे कि भाई इसमें सब किसको हम चुने, किस पर ज़्यादा फोकस करें, BSSC का कट ऑफ कितना जाएगा, ये भी आपके मन में सवाल बन रहा होगा। BSSC के लिए सही strategy क्या होगी, किस विषय पर हम ज़्यादा समय दें, कहाँ पर ज़्यादा फोकस करें, मोटिवेट कैसे रहें, कितना देर पढ़े कि नौकरी हो जाए, कोचिंग वाले नौकरी दिला देंगे क्या। जैसे बहुत सारे बच्चे हैं ना जो कोचिंग पे डिपेंड रहते हैं, वो चाहे ऑनलाइन कोचिंग हो या फिर ऑफलाइन कोचिंग हो, तो क्या कोचिंग वाले नौकरी आपको दिलवा देंगे, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। ग्रुप स्टडी करने के फ़ायदे हैं कि घाटा है, ग्रुप स्टडी करें कि नहीं करें, पेपर लीक हो गया तो क्या होगा, जैसे कि बिहार पुलिस में हुआ था, तो तमाम तरह के बातें आपके मन में चल रही होंगी, उसी पर हम लोग यहाँ पर एक एक करके डिस्कशन करेंगे। और मेरा प्रयास ये होगा कि आपके लिए आपके लिए कुछ अच्छी बात, सकारात्मक बात कर सके हम, जिससे कि आपको थोड़ा सा एक मोटिवेशन मिले। देखिए, आप स्टूडेंट लाइफ में हैं, अभी आपके साथ बहुत तरह के, एक स्टूडेंट के साथ बहुत तरह की समस्याएं होती है, वो चाहे फाइनेंशियल कंडीशन के लेकर हो, वो चाहे आपको जो है पारिवारिक प्रेशर, पारिवारिक में जो समस्याएं होती है, परिवार में तमाम तरह की प्रॉब्लम्स होते हैं उसको लेकर हो, टाइम मैनेजमेंट को लेकर हो, या फिर हर एक हर एक बच्चे का अपना एक कैपेसिटी होता है, लेकिन एग्जाम का लेवल तो बढ़ते जा रहा है, कट ऑफ बढ़ते जा रहा है, तो उस चीज़ को लेकर प्रेशर हो कि क्या हम इतना हम स्कोर कर पाएंगे। तो तमाम तरह के बातें होती हैं, उन सभी पर हम लोग डिस्कस करेंगे और एक अच्छा सा एक पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हुए एक अच्छे निष्कर्ष की तरफ बढ़ेंगे, ताकि आप मोटिवेट रहे और आपके ऊपर जो प्रेशर है, आपके माइंड के ऊपर तमाम तरह के जो दबाव है, वो थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि कम किया जा सके। ये मेरे लिए बड़ी बात होगी, क्योंकि आप एक स्टूडेंट हैं और एक स्टूडेंट पर कितना प्रेशर होता है ये हम भली भांति जानते हैं। और हर एक पढ़ने वाला आदमी जो एक सिंसियर व्यक्ति है, जो एक अच्छा स्टूडेंट है, रह चुका है या फिर अभी है, वो चीज़ों को समझ सकता है कि स्टूडेंट पर कितना प्रेशर होता है। एक विषय को पढ़ाना अलग बात होती है, लेकिन तमाम तरह के टॉपिक्स को लेकर, सारे सब्जेक्ट को लेकर पढ़ना, तैयारी करना और तमाम तरह की समस्याओं को झेलना, वो एक अलग बात होता है। तो स्टूडेंट पर काफ़ी प्रेशर होता है, तो इसी के बारे में आपको हम ये डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग एक एक करके क्वेश्चन को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि कितने बच्चों ने फॉर्म भरा है। देखिए, फॉर्म भरने की बात करें तो लगभग आपको जो है अट्ठाईस से तीस लाख बच्चे फॉर्म तो भरेंगे ही भरेंगे, अट्ठाईस से तीस लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। तो अब देखिए, क्या आपको डीमोटिवेट हो जाना है? अगर सपोज कर लीजिए कि तीस लाख बच्चे फॉर्म भरें, बारह हजार एक सौ निन्यानवे पदों पर वैकेंसी है, तो क्या इस बड़े बड़ी संख्या को देखकर हम डीमोटिवेट हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं डीमोटिवेट होना है। देखिए, सरकार ने फॉर्म भरने का डेट बढ़ा दिया है, तो जाहिर सी बात है कि जो भी बच्चे जिनका पढ़ाई से नाता नहीं रहा है, वो भी कुछ पैसे कुछ पैसे को तो बात है, चार सौ पाँच सौ हजार रुपया लग रहा है फॉर्म फिलअप करने की बात है, भर देंगे। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका पढ़ाई से कोई ताल्लुकात नहीं है, जो कमा कमा रहे हैं, जो जो है प्राइवेट जॉब में लगे हुए हैं, कुछ ना कुछ वो कर रहे हैं, बिजनेस में लगे हैं, फॉर्म डाल दिए।
तो ये संख्या देखकर आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। सिंसियर बच्चे कम हैं और फाइट उन्हीं से है, बाकी फॉर्म भरने वाले बच्चे तो बहुत ज़्यादा है। तो आपको ये डिमोटिवेट, इस चीज को देखकर डिमोटिवेट नहीं होना है कि तीस लाख चाहे पैंतीस लाख बच्चे फॉर्म भर दिए, तो इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सरकार ने अपने कमाई का एक जरिया बना लिया, सरकार जो है यहाँ से कुछ इनकम जनरेट कर रही है, तो उसने फॉर्म भरने का डेट भी बढ़ा दिया, तो जाहिर सी बात है कि फॉर्म ज़्यादा गिरेगा ही गिरेगा। तो ये संख्या देखकर आपको डिमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। वो चालीस लाख ही क्यों ना हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, सिलेक्शन उसी का होगा जो बच्चा अच्छे से तैयारी करेगा, जो जॉब जिसको चाहिए वो तो लेगा ही लेगा। तो आपको इस मामले में डिमोटिवेट नहीं होना है कि इतने फॉर्म भरे गए। क्लियर है? अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि क्या हम लोग ये बहुत तरह की वैकेंसी हम किसकी तैयारी करें। कंफ्यूज है अगर आप, तो देखिए हर एक एग्जाम का नेचर अलग होता है। जैसे आप सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी की बात कर लेंगे, जैसे आपका एस एस सी हो गया, अब एस एस सी में M T S, C H S L, C G L, तो इनका नेचर अलग है, वहां पर डिमांड आपका कुछ अलग है और बी एस एस सी में डिमांड आपका कुछ अलग है। ये बात अलग है कि वहां पर भी मैथ और रीजनिंग पूछा जाता है, लेकिन आपको यहाँ पे उसके अब जब क्वेश्चन के लेवल देखेंगे ना, तो उसके क्वेश्चन में सेंट्रल गवर्नमेंट की जो एस एस सी होती है उसके क्वेश्चन में और इसके क्वेश्चन में आपको जो है अंतर देखने को मिलेगा। तो हर एक एग्जाम का नेचर कुछ अलग है। आप देखिए, अब बिहार बी एस एस सी की बात करें और बी एस आई की बात करें, बिहार एस आई की बात कर लें, तो इन दोनों में डिफरेंस है। अब इसमें आपको जो है मैथ और रीजनिंग चाहिए, यहाँ पर मैथ और रीजनिंग का उतना कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आपको जो है आपको डिसाइड करना है ना कि हमें करना क्या है, हमें जो है किस जॉब के लिए कौन सा जॉब हमें चाहिए। हालांकि एग्जाम तो आप सब दीजिए, लेकिन एक ऐसा एक ऐसा आप जो है टारगेट कर लीजिए एग्जाम को कि हमको इसको तो एकदम क्रैक करना ही करना है। तो उससे क्या होगा ना कि आप उसके अकॉर्डिंग सिलेबस की तैयारी करेंगे, आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिएगा, तो आपका जो है आपका जो है पढ़ाई भी अच्छे से होगा, तैयारी भी अच्छे से होगी, एक लेवल को आप अचीव कर पाएंगे। और एक जब लेवल आ जाता है ना तो एग्जाम ले निकलना आपके लिए निकालना आपके लिए आसान हो, हो जाता है। तो आप ऐसा ना कीजिए कि आप जो है हर एक एग्जाम के लिए एकदम लगे हुए हैं, ऐसा नहीं। आप फॉर्म भरिए, एग्जाम दीजिए, सब दीजिए, लेकिन आप किसी एक एग्जाम पर सीरियस हो जाइए और उसी पर आप लगिए, नहीं तो फिर आपका जो है सिलेक्शन होना मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए लगता आपको सब चीज़ सेम है, लेकिन हर एक एग्जाम का अपना डिमांड है। क्लियर? रेलवे की बात करें, अब रेलवे का न्यूज आपको चर्चा में है, तो आप अब रेलवे का वेट कीजिएगा, तब तक आपका इधर जो है बहुत सारा एग्जाम निकल जाएगा। तो आप जो है अगर बी एस एस सी पर फोकस किए हुए हैं तो बस इसी पर फोकस कीजिए, बाकी आप एग्जाम दीजिए, ठीक है। तो आप कंफ्यूज ना होकर किसी एक को टारगेट बनाइए और उसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है, उसी के अकॉर्डिंग आपको समय देना है, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको फोकस करना है।
अब अगला सवाल कि एग्जाम कब तक होगा, तो देखिए दोस्तों एग्जाम होने की जो संभावना है, पॉसिबिलिटी है, वो फरवरी माह तक होने की संभावना है, फरवरी दो हज़ार चौबीस, फरवरी दो हज़ार चौबीस की आप ये मान के चल सकते हैं। तो आपके पास अभी भी समय कितना है, तो आपको लगभग तीन माह के आसपास समय है, जो काफ़ी होता है। तो आप जो एकदम लगे रहिए और आप एकदम अपने आप पर विश्वास रखिए कि हाँ आप इस काम को कर ले जाएंगे, आप अपना एक सीट पक्का कर पाएंगे। क्योंकि आपको अपने इस ऊपर विश्वास नहीं होगा तो फिर आप समझिए कि आप जो है ना रेस से पहले भाग बाहर हो जाएंगे। तो आपको तो अपने ऊपर विश्वास रखना ही पड़ेगा। अब हम बात करते हैं कि आपके मन में सवाल उठ रहा हो कि भाई भाई बिहार एस एस सी में कट ऑफ कितना जाएगा। तो देखिए कट ऑफ के चक्कर में आप ना पड़िए, आप जो है ना कम से कम एक सौ पंद्रह क्वेश्चन प्लस करने का प्रयास कीजिए। क्यों भाई? क्योंकि आप देखिए पीटी का एग्जाम है ना, पीटी, और टोटल वैकेंसी बारह हजार एक सौ निन्यानवे वैकेंसी है और इसका पांच गुना रिजल्ट आपको पीटी में दिया जाएगा, यानी कि लगभग आपको जो है इकसठ हजार के आसपास बच्चों का रिजल्ट होगा। किसके लिए? मेंस के लिए। तो आपको बारह हजार एक सौ निन्यानवे में तो आना नहीं है, आपको इकसठ हजार में ना आना है। तो एक सौ पंद्रह क्वेश्चन आप अगर सही करते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन में, तो ये आपके लिए काफी हद तक सही कहलाएगा, कम नहीं कहलाएगा। लेकिन एक सौ पंद्रह क्वेश्चन सही करना ये मतलब कि आसान काम नहीं है। इसके लिए भी आपको जो है एक स्ट्रेटजी चाहिए, एक प्रॉपर रणनीति आपके पास होना चाहिए। वो क्या होगा आगे हम लोग अभी बात भी करेंगे। तो एक सौ पचपन एक सौ पंद्रह सॉरी एक सौ पंद्रह प्लस आप करने का प्रयास कीजिएगा। बाकी कटअप कुछ भी जाए उससे आपको जो है फिलहाल तो इस पर ध्यान नहीं देना है। क्यों? क्योंकि कटअप की बात कब होगी? जब आप मेंस देंगे तब ना। ये तो आपका अभी पीटी की बात हो रही है, पीटी में तो आपको केवल क्वालिफाई करना है, मेंस के आधार पर जो आपका मेंस पेपर होगा वहां पर ना कटअप की बात होगी। तो फिर आप जो है ज़्यादा इस पर ज़्यादा फोकस ना करते हुए एक सौ पंद्रह से बीस क्वेश्चन डेढ़ सौ में से सही करने का टारगेट लेकर आप चलिए। बीएसएससी के लिए सही स्ट्रेटजी क्या है, तो देखिए आगे हम लोग वहां पर बात करेंगे बिहार एसएससी एग्जाम के लिए सही स्ट्रेटजी क्या है, सही रणनीति क्या है, किस विषय पर ज्यादा समय दें। तो देखिए आप अगर बिहार एसएससी में अपना एक सीट पक्का करना चाहते हैं, मतलब कि पीटी को क्वालिफाई करना चाहते हैं, फिलहाल तो पीटी है, तो उसमें आपको जो है क्या करना पड़ेगा, तो मैथ और रीजनिंग ऐसे सेक्शन है जहां पर आपको एक स्कोर तो करना ही करना है। पच्चीस क्वेश्चन मैथ का है, पचास क्वेश्चन आपका, पच्चीस क्वेश्चन तो मैथ का हो गया, पचास क्वेश्चन आपका रीजनिंग का हो गया। तो पच्चीस में से आपको किसी भी हाल में बीस क्वेश्चन सही करना ही पड़ेगा। रीजनिंग में पचास क्वेश्चन में से किसी भी तरीके से आपको पैंतालीस क्वेश्चन सही करना ही पड़ेगा। मतलब कि लगभग लगभग आपको मैथ और रीजनिंग मिला के पैंसठ प्लस क्वेश्चन आपके सही करने ही पड़ेंगे। तो अब आपको ये टारगेट लेके चलना है कि हमें यहां से इतना क्वेश्चन तो करना ही करना है।
यहां से यहां इतना क्वेश्चन तो करना ही करना है। अब आपका साइंस बच गया और जीके जीएस बच गया, तो ये पचहत्तर क्वेश्चन है। तो साइंस देखिए, साइंस जो है ना यहां से पच्चीस क्वेश्चन है, इसमें से आप पंद्रह क्वेश्चन का टारगेट लेकर चलिए, और जीके जीएस में से आप क्या जो है तीस क्वेश्चन का टारगेट आप लेकर चल सकते हैं, तीस क्वेश्चन। तो तीस और पंद्रह पैंतालीस, और इधर से कितना हो गया तो पैंसठ हो जाएगा, तो पैंतालीस एक सौ दस आ गया। तो एक सौ दस के आप आसपास पहुंच रहे हैं। अभी भी आपको पांच नंबर कम से कम चाहिए ही चाहिए। तो पांच पांच नंबर नहीं सॉरी पांच क्वेश्चन, तो पांच क्वेश्चन अब आपको देखना है कि कहां से एक दो नंबर आप बढ़ा सकते हैं। तो मैथ से आप एक दो दो नंबर बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा, रीजनिंग से भी आप एक दो नंबर बढ़ा सकते हैं, और साइंस तो आपका पंद्रह क्वेश्चन है, लेकिन आप यहां से जीके जीएस साइंस वगैरह मिला के एक दो नंबर आप बढ़ा लेते हैं तो आपका क्वेश्चन एक सौ पंद्रह आसानी से आप लेकर चल सकते हैं। एक सौ पंद्रह क्वेश्चन सही का टारगेट आप लेकर चल सकते हैं। तो आपके पास एक प्रॉपर strategy होनी चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए कि आप किस तरीके से एक सौ पंद्रह प्लस क्वेश्चन सही करेंगे डेढ़ सौ क्वेश्चन में से। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि मोटिवेट कैसे रहें। देखिए मोटिवेशन के लिए अलग से आपको कुछ नहीं चाहिए। देखिए अभी आपका दीपावली का समय चल रहा है और आप खुद सोचिए कि आपके पास अगर पैसा होता तो अभी आपकी जो स्थिति है, आप स्टूडेंट है ना, तो स्टूडेंट की लाइफ में आर्थिक रूप से तंगी तो रहती है, पैसे की तो बहुत दिक्कत रहता है। तो आप खुद सकते हैं खुद सोच सकते हैं कि जो लोग रोजगार में हैं, जो जॉब कर रहे हैं, उनकी लाइफ आपसे कितनी बेहतर है और आपकी लाइफ अभी क्या है। तो मोटिवेट रहने के लिए आपको अलग से कुछ नहीं करना है, बस आप अपने आप की स्थिति को देखिए, दूसरे की स्थिति को देखिए, जो जॉब में है उनसे कंपेयर कर लीजिए, बस आपको मोटिवेशन मिल जाएगा। बस आपको अंदर से लग जाए कि हाँ हमें अपनी स्थिति को सुधारना है, तो बस मोटिवेट आप हो जाएंगे, उसमें कोई कोई बहुत बड़ी बड़ी बात नहीं है। कितना देर पढ़े कि नौकरी हो जाए, तो देखिए हर एक इंसान का अपना जो है ना कैपेसिटी होता है। जो शुरू से ही पढ़ने में ठीक ठाक है वो कम भी पढ़ेगा तो उसका काम चल जाएगा, लेकिन आपने अगर शुरू से पढ़ाई नहीं किया है, ध्यान नहीं दिया है, तो आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन एक एवरेज हम समय की बात कर लें तो कम से कम सात से आठ घंटा, कम से कम सात से आठ घंटा अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। अच्छा, ये सात से आठ घंटा जो बोले हैं ना, इसमें आपका सेल्फ स्टडी की बात कर रहे हैं, इसमें कोचिंग का टाइम नहीं हम इंक्लूड किए हुए हैं। ऐसा नहीं कि चार घंटा आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, मोबाइल पे एकदम मोबाइल देख रहे हैं, गुरुजी लोग का क्लास देख रहे हैं, तो वो वाला टाइम हमने इंक्लूड नहीं किया है। ये आपका अपना सेल्फ स्टडी वाला टाइम है, इसमें सात से आठ घंटा आपका अपना टाइम ये देना पड़ेगा, तब जाके आपकी एक लेवल से तैयारी हो जाएगी।
क्लियर? तो आप अपना देख सकते हैं कि हम किस तरीके से अपना समय मैनेज कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। कोचिंग वाले नौकरी दिलवा दिलवा देंगे क्या? तो देखिए भाई, कोचिंग वाले नौकरी नहीं दिलवाएंगे एकदम। आप कहीं से भी पढ़ लीजिए, जो बच्चे गांव में पढ़ते हैं, जो बच्चे सेल्फ स्टडी करते हैं उनका भी जॉब लगता है, और जो बच्चे जाकर दिल्ली में तैयारी करते हैं उनका भी जॉब लगता है। और ऐसे बच्चे भी हैं जो दिल्ली में जाकर तैयारी करने के बावजूद भी असफल हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। लेकिन जो गांव में पढ़ते हैं बिना किसी कोचिंग के सेल्फ स्टडी करके भी, आपने कई बार न्यूज़ सुना होगा कि सेल्फ स्टडी से ही फलाने ने जॉब क्रैक कर लिया। बीएसएससी तो छोटी बात है, यूपीएससी का जॉब निकाल लेते हैं, यूपीएससी का, बीपीएससी निकाल लेते हैं, पीसीएस एग्जाम निकाल लेते हैं। तो इसका कोई वो चीज़ नहीं है कि कोचिंग वाले जॉब दिलवा देंगे। ये आप पर पूर्णतः डिपेंड करता है कि आप कितना, आप जॉब के लिए, जिस जॉब के लिए आप पाना चाहते हैं उस जॉब के लिए आप कितना कमिटमेंट कमिटेड है, कितना आपके अंदर लगन है, कितना उस जॉब के प्रति आपकी चाहत है। जितनी चाहत होगी उतना आप मेहनत कीजिएगा, और जितना मेहनत कीजिएगा उतना जल्द आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा इस बात पर डिपेंड करेगा कि आप कितनी उस जॉब के प्रति आपकी लगन है, कितनी चाहत है, कितनी शिद्दत से आप तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, तो कोचिंग वाले कुछ नहीं कर सकते हैं, कहीं पर भी पढ़ लीजिए। बड़े बड़े कोचिंग संस्थान में भी पढ़ के बच्चे असफल होते हैं, गांव में रह के बच्चे मेहनत के दम पर सफलता प्राप्त कर लेते हैं। तो कोचिंग वाले डिसाइड नहीं करते हैं कि नौकरी होगा कि नहीं होगा। हाँ, अब देखिए ग्रुप स्टडी करने के फायदे हैं क्या? तो देखिए ग्रुप स्टडी करने के बहुत सारे फायदे हैं, एक नहीं बहुत सारे फायदे हैं। तो आपका अगर हो सके कि दो तीन कम से कम दोस्तों का अगर ग्रुप बन जाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर ग्रुप स्टडी करते हैं तो आप मतलब कि एक माह, अगर आप एक माह ग्रुप स्टडी करके देखें ना तो आपको फायदा समझ में आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो आपको अगर ग्रुप बन जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर ग्रुप नहीं बनता है फिर भी हार नहीं मानना है, अकेले ही तैयारी करना है। ठीक है, तो ग्रुप स्टडी से बहुत अच्छे फायदा आपको देखने को मिलता है, लेकिन आपको अगर ग्रुप बन जाए सही दोस्तों का तब। पेपर लीक हो गया तो क्या होगा? तो देखो भाई, पेपर लीक हो गया तो कुछ नहीं होगा, जो बाकियों के साथ होगा वो आपके साथ भी होगा। तो इसके टेंशन में बिल्कुल आपको नहीं पड़ना है, बस आपको अपने तैयारी पर फोकस करना है और अपने तैयारी को सुधारना है। प्रयास करना है कि हमारा जब भी एग्जाम हो, जब भी मौका मिले उसमें मेरा सिलेक्शन हो ही जाए, ये प्रयास करना है। पेपर लीक हो गया, नहीं हुआ, धांधली हो गया, इस सब के चक्कर में नहीं पड़ना है। इस सब के चक्कर में नहीं पढ़ने का मतलब कि ये सब न्यूज़ के मतलब कि ये सब सोचना ही नहीं है आपको, बस आपको अपनी पढ़ाई पर फोकस करनी है, सिलेक्शन आपका निश्चित तौर पर होगा। ठीक है, तो आपके मन में और भी कोई सवाल हो तो आप कमेंट में कमेंट करके हमसे जरूर बताइएगा। और ये मेरा प्रयास था कि आपकी टेंशन को थोड़ा सा कम किया जा सके। तो उम्मीद है कि आप आज के शानदार सेशन से कुछ न कुछ आपको बेनिफिट हुआ होगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। फिर से मिलते हैं एक नए अपडेट में। चलिए, जय हिंद।